हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को आपके अपने यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग इंटरमीडिएट एग्जाम 2024 बोर्ड परीक्षा में जो भी छात्र एवं छात्राएं एग्जाम देने वाले हैं उसके लिए हम लोग फिजिक्स का आज मॉडल पेपर का टॉप 70 प्रश्न करेंगे। और डियर, यहां से 20 प्रश्न 100% टकराने की गारंटी रहेगा। अगर नहीं टकराएगा ना, इस वीडियो को डिलीट कर देंगे यूट्यूब पर, ठीक है ना। इस वीडियो को आपको आज अंत तक देखना है, ठीक है। और इस सत्तरों प्रश्न को हर हाल में आपको रट जाना है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं डियर। देखिए, पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, आवेशित समतल चालक के नजदीक विद्युत क्षेत्र क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या होता है? सिग्मा बट्टे टू एप्सिलॉन नॉट, इसको पढ़ते हैं सिग्मा और बट्टे टू एप्सिलॉन, इसको पढ़ते हैं, इसमें जीरो लगा देते थे एप्सिलॉन नॉट पढ़ा जाता है, ठीक है ना। जो भी स्टूडेंट को नहीं पढ़ने के लिए आता होगा तो पढ़ लीजिएगा, सिग्मा बट्टे टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। चलिए, और इंग्लिश वाला अपन स्टूडेंट देखते रहिएगा। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, विद्युत क्षेत्र जिसे हम ई से डिनोट करते हैं, ठीक है, यानी सूचित करते हैं, और विद्युत विभव जिसे भी से सूचित करते हैं के बीच निम्नलिखित में से कौन सा संबंध है जो कि दिया गया सही है। देखिए, ये विद्युत संबंध है ई बराबर जो होता है माइनस डी वी, डी वी बट्टे डी आर होता है। इस आर के बजाय जगह पर एक्स भी रह सकता है, तो घबराना नहीं है। तो सही जवाब आपका बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा, ई बराबर माइनस डी वी बट्टे डी आर या फिर डी वी बट्टे डी एक्स। बहुत सारे क्वेश्चन आप देखे होंगे, ठीक है ना, इस तरह से। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, 9 किलोमीटर क्या है, 9 किलोमीटर त्रिज्या वाले गोलीय चालक की विद्युत धारिता क्या होती है। मतलब इसकी विद्युत धारिता जो होगी एक माइक्रो फैराडे, इसको पढ़ते हैं माइक्रो, ठीक है, एफ को पढ़ते हैं फैराडे, एक माइक्रो फैराडे प्राप्त होगी। ऑप्शन नंबर बिल्कुल क्या हो जाएगा, ए नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, समांतर पट्टिका संधारित्र का धारिता क्या होता है। इसकी धारिता क्या होता है, इसकी धारिता होता है एप्सिलॉन नोट, ठीक है ना, एप्सिलॉन नोट। उसके बाद आपको लिखना है एप्सिलॉन, क्या लिखना है, एप्सिलॉन, एप्सिलॉन, उसके बाद लिखना है एप्सिलॉन, एप्सिलॉन आर ए अब बट्टे डी होता है, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल क्या हो जाएगा, ए नंबर सही जवाब हो जाएगा, epsilon naught E R A upon D हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, देखिए क्या है, गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जिसे जी से सूचित किया गया है और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध जिसे भी से सूचित किया गया है के बीच संबंध क्या है, इनमें से संबंध कौन सही। देखिए भी का जो भी होगा वह बड़ा होगा जी से, ठीक है ना, यानी जी यहाँ पर क्या है छोटा, जिसके इधर तीर रहता है वह छोटा होता है, ठीक है ना, यानी भी यहाँ पर बड़ा होगा, सही जवाब हो जाएगा भी ग्रेटर देन जी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहारिक ढांचा निम्नलिखित में से कौन है? इनमें से कौन हो जाएगा? मीटर ब्रिज होगा। क्या होगा डियर? मीटर ब्रिज आपका सही जवाब हो जाएगा। सभी स्टूडेंट को याद कर लेना है, ठीक है। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो आप सभी को लाइक कर देना है और इस चैनल पर जो भी छात्र एवं छात्राएं नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी छात्र एवं छात्राएं 2024 में बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं, ठीक है ना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि बहुत सारे मटेरियल आपको इस चैनल पर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना है। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध ये निर्भर करता है, ये किस पर निर्भर करता है? पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, पदार्थ की प्रकृति पर। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, किरकहॉफ, क्या लिखा हुआ है? किरकहॉफ के बिंदु नियम में निम्नलिखित में से कौन भौतिक राशि संरक्षित होती है? इनमें से आपका जो आवेश है ना ये संरक्षित रहता है, ऑप्शन नंबर बिल्कुल अब बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, देखिए सत्तर प्रश्न करेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा इस वीडियो को, लेकिन टाइम आपको देना होगा, ठीक है ना, क्योंकि सारा का सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है। टकराने की गारंटी लेते हैं डियर, जितना भी प्रश्न बतला देंगे ना आपके परीक्षा में हंड्रेड परसेंट प्रश्न टकराएगा, ठीक है ना। देखिए अगला आपका धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति क्या होती है? इसकी गति क्या होती है? आ, इसकी गति जो होती है धारावाही चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन की गति क्या होती है? ये त्वरित होती है। क्या होती है डियर? त्वरित होती है, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हो जाएगा सही जवाब। अगला है विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है? देखिए विद्युत परिपथ की शक्ति को सूचित करते हैं पी से, इसकी शक्ति बराबर फॉर्मूला होता है we square बट्टा आर होता है, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील आवेश पर बल के लिए निम्नलिखित में से कौन है मान जो दिया गया है सही दिया गया है। देखिए एफ एफ यहाँ पर इस तरह से इसको पढ़ते हैं, सदिश इंग्लिश में करते हैं, कहते हैं वेक्टर। एफ सदिश बराबर होता है क्यू, क्यू इंटू भी सदिश क्रॉस बी सदिश होता है। सभी स्टूडेंट अवश्य याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? तो चलिए ऑप्शन देख लीजिए, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर। क्या होता है? वेबर इसका मात्रक होता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, जिस परिपथ में सिर्फ प्रतिरोध है उसका शक्ति गुणांक क्या होता है? उसका शक्ति गुणांक क्या होता है? उसका शक्ति गुणांक का मान एक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा सही जवाब। अगला देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य मान क्या होता है? इसका मान होता है डियर शिखर धारा। क्या होता है? शिखर धारा, जिसे सूचित करते हैं आई नोट से सूचित करते हैं, आई नोट से सूचित करते हैं और बट्टा रूट टू होता है। आई नोट क्या है? शिखर धारा और रूट टू हो जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर सी। याद रखेगा प्रत्यावर्ती धारा का मूल वर्ग माध्य मान क्या होता है? शिखर धारा बट्टा रूट टू होता है। अगला प्रश्न देखिए, एक चुंबक के ज्यामितीय लंबाई जो एल एम दिया गया है और चुंबकीय लंबाई दिया और ज्यामितीय लंबाई एल जी दिया गया है, इसके बीच संबंध कौन सही होगा बतलाइए। इसके बीच संबंध क्या होगा? इसके बीच संबंध होगा एल जी बट्टे छः बट्टा पाँच एल एम होगा, एल एम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, यदि बी एच पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक और डेल्टा, ये आपका इसको पढ़ते हैं डेल्टा, ठीक है ना, क्या डेल्टा नमन कोण हो तो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के लिए निम्नलिखित में से कौन मान है जो कि सही दिया गया है। इसका सही जवाब हो जाएगा बी एच, क्या होगा बी एच बट्टे कॉस डेल्टा, क्या कॉस डेल्टा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, चुंबकन तीव्रता की इकाई क्या होती है? चुंबकन तीव्रता की इकाई क्या होता है? एम्पियर बट्टा मीटर होता है। यही मीटर जो है ना ये ऊपर जाता है तो माइनस में हो जाता है, मीटर माइनस वन। देखिए इसके पावर में नहीं कुछ है तो एक है, ये ऊपर जाता है तो माइनस ले लेता है और एक का एक ज्यों का त्यों रहता है, एम्पियर मीटर इनवर्स या फिर एम्पियर मीटर के पावर माइनस वन, जिस तरह आपको आपको सुविधा हो उस तरह आप याद रखिए, लेकिन याद रखिए, ठीक है। अगला देखिए क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, चुंबकीय योम्यतर क्या है? चुंबकीय योम्यतर क्या है? चार ऑप्शन देखिए, चुंबकीय चुंबकीय योम्यतर एक ऊर्ध्वाधर तल होता है, क्या होता है? एक ऊर्ध्वाधर तल होता है, यानी ए वर्टिकल प्लेन होता है। अगला देखिए, अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, सामान्य समायोजन में सरल सूक्ष्मदर्शी का आवर्धन क्षमता क्या होता होता है? इसकी आवर्धन क्षमता होता है वन प्लस डी बट्टा एफ। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, सामान्य आंख लेंस का फोकस दूरी लगभग कितना होता है? इसकी फोकस दूरी दो सेंटीमीटर होता है, कितना होता है? दो सेंटीमीटर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, हीरा का क्रांतिक कोण कितना होता है? हीरा का क्रांतिक कोण कितना होता है? सभी स्टूडेंट याद रखिएगा चौबीस दशमलव चार एक डिग्री होता है हीरा का क्रांतिक कोण। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है क्या देखिए, दो संपर्कित उत्तल लेंसों का समतुल्य लेंस होता है, इसका समतुल्य लेंस क्या होता है? अवतल होता है। क्या होता है? अवतल होता है। चलिए यानी कि कॉन्वेक्स लेंस हो जाएगा। अगला देखिए, प्रकाशी प्रकाशिक तंतु होगा, ठीक है ना, प्रकाशिक तंतु का मूल सिद्धांत इनमें से कौन है? ये होता है आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी सेंटीमीटर होती है? बतलाइए तो पच्चीस सामान्य आंख के लिए सामान्य आंख पूछा रहा है, ठीक है ना, सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितना होती है? 25 सेंटीमीटर। आप लोग दसवां में भी आपको ये प्रश्न बतलाया गया होगा और बहुत सारे स्टूडेंट को याद भी होगा। अगला प्रश्न देखिए, इंद्रधनुष के निर्माण के लिए निम्नलिखित में प्रकाश की कौन सी घटना सही है? कौन सी घटना सही है? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ये बिल्कुल सही है, सभी स्टूडेंट याद रखिएगा। और एक बार ईमानदारी पूर्वक लाइक कर दीजिएगा। आपके लिए इसी तरह का हम पांच मॉडल सेट लाएंगे। पांच मॉडल सेट में से बहुत सारे प्रश्न आपका बुझिए, चालीस प्रश्न आपका गारंटी लेते हैं टकरा जाएगा, यानी सत्तर में से चालीस प्रश्न अवश्य टकरा जाएगा, यानी पैंतीस ही बनाना होता है, ठीक है ना। पांच मॉडल पेपर देंगे अभी, physics, chemistry, biology, Hindi, English, तीनों का, ये पांचों का, ठीक है ना। तो और आपको सभी प्रश्न को याद कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है ना, ताकि जब भी वीडियो डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है किस रंग के प्रकाश के लिए कांच का अपवर्तनांक है जो कि अधिक होता है? बैगनी के लिए, बैगनी के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हो जाएगा सही जवाब। अगला प्रश्न देखिए, विनाशकारी, क्या पूछा जा रहा है प्रश्न पूछा पूछा जा रहा है विनाशकारी व्यतिकरण के लिए पथांतर क्या होता है? सभी स्टूडेंट को रट जाना है, टू एन प्लस वन, ठीक है ना। अब ब्रैकेट में आपको लैम्डा, इसको पढ़ते हैं लैम्डा, ठीक है ना, अब बट्टा दो, यही होता है इसके लिए पथांतर, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति को निम्नलिखित में से कौन घटना पुष्टि करता है? ये करता है ध्रुवीकरण। क्या करता है? ध्रुवीकरण ये पुष्टि करता है। अगला यानी ध्रुवण आपका। अगला प्रश्न है, अवरोध के किनारों से प्रकाश का मुड़ना क्या कहलाता है? ये कहलाता है विवर्तन कहलाता है, प्रकाश का विवर्तन। अगला देखिए, अगला है चांदी का कार्यफलन कितना होता है? इसका कार्यफलन कितना होता है? चार दशमलव सात। ई भी मतलब होता है, ई, ई मतलब इलेक्ट्रॉन, भी मतलब वोल्ट, चार दशमलव सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, प्लांक प्लांक नियतांक का मान कितना होता है? प्लांक नियतांक का मान छह दशमलव छह दशमलव छह दो छह गुना दस की घात माइनस चौंतीस जूल इंटू सेकेंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, पूछा जा रहा है प्रश्न, फोटोन का गतिक द्रव्यमान होता है, इसका गतिक द्रव्यमान होता है एच बट्टे सी लैम्डा होता है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में कौन श्रेणी पराबैंगनी परिसर में है? पराबैंगनी परिसर में इनमें से कौन है? लाइमेन श्रेणी जो होता है ये पराबैंगनी परिसर में पड़ता है, ठीक है। अगला देखिए, रेडियो एक्टिविटी के लिए निम्नलिखित में से कौन उपयुक्त नहीं है? कौन उपयुक्त नहीं है आपको बतलाना है। देखिए परमाणविक जो घटना होता है ना, ये उसके लिए उपयुक्त नहीं होता है, परमाणविक घटना, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, तेजी से चलने वाला इलेक्ट्रॉन होता है, तेजी से चलने वाला इलेक्ट्रॉन कौन होता है? ये होता है बीटा किरणें। कौन होता है? बीटा किरणें। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है क्या? अल्फा, इसको पढ़ते हैं अल्फा, ठीक है ना, अ आधा ल फकरफा, अल्फा कण ये होता है। अल्फा कण, अल्फा कण क्या होता है? ये हीलियम का नाभिक होता है। क्या होता है? हीलियम का नाभिक होता है। प्रश्न पूछा जा रहा है अगला क्या, प्रेसी एंटीना की परास जिसे स्मॉल डी से सूचित करते हैं, एंड आपका टीवी, टीवी प्रेषण टावर की ऊंचाई जिसे स्मॉल एच से सूचित किया है, और पृथ्वी की त्रिज्या जिसे कैपिटल आर से सूचित किया है, इसके बीच संबंध, इसका इसके बराबर यानी डी बराबर फार्मूला क्या होता है? और प्रश्न पूछा जाता है इसके बराबर फार्मूला होता है root under two H R, option number बिल्कुल बी हो जाएगा। इस प्रश्न को, इस फार्मूला को हमेशा याद रखिएगा और प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा, ठीक है ना। देखिए एक, एक प्रश्न आपको बहुत बार आता होगा, ठीक है ना, लास्ट में चलिए जब क्वेश्चन आएगा तो बतलाएंगे, इस फार्मूला को अवश्य याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए, मूल अवस्था में हाइड्रोजन परमाणु की ऊर्जा क्या होती है? इसकी ऊर्जा होती है कितना? माइनस तीन दशमलव सॉरी माइनस तेरह दशमलव छः ई इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछा जा रहा है, उनचालीस नंबर, जब अपद्रव को नैज अर्धचालक में मादित किया जाता है तब अर्धचालक की चालकता क्या होती है? तब अर्धचालक की चालकता होती है वह बढ़ जाती है। क्या होता है? बढ़ जाता है। अगला प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है, नॉर गेट का बुलियन व्यंजक क्या है? अगर आपको और गेट, अगर और गेट का याद है तो नॉर गेट का आसानी से आप बता सकते हैं। बतलाइए और गेट का क्या होता है? ए प्लस बी बराबर वाई होता है, ये होता है और गेट का बुलियन व्यंजक। अगर आपसे पूछेगा नॉर गेट का तो क्या कहिएगा? और वाला आपको लिख देना है, यानी ए प्लस बी बराबर वाई, ये आपका और गेट का होता है। इस एन के बदले हमेशा याद रखिएगा यहाँ पर रैकरिंग चढ़ा देना है, यही आपका होता है नॉर गेट का बुलियन व्यंजक। तो बतलाइए ऑप्शन कौन सही हो जाएगा? ए प्लस बी और उसके पावर रैकरिंग चढ़ा दीजिए, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी, सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, अर्धतरंगी दृष्टिकरण में 50 हर्ट्ज, ठीक है ना, एच जेड मतलब आवृत्ति का मात्रक क्या, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? हर्ट्ज, हर्ट्ज होता है, हर्ट्ज। वही आपका 50 हर्ट्ज के निवेश आवृत्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सही निर्गम आवृत्ति दिया गया है? देखिए 50 हर्ट्ज इसका भी सही जवाब हो जाएगा, बस आसानी से याद रखना है। अगला देखिए, द्विधारी संख्या जो ये दिया गया है, दशमिक संख्या निम्नलिखित में से किसका है? ये किससे दशमिक संख्या से द्विधारित प्राप्त किया गया है? देखिए ये इसका सही जवाब हो जाएगा बी। अगर आप 30 का द्विधारी निकालिएगा तो इतना आ जाएगा। नई प्रमाण है, देखिए निकाल लीजिए। अगर निकालने के लिए नहीं आता हो तो सीख लीजिए द्विधारी किस तरह से निकालते हैं। सिर्फ आपको दो से भाग लगाना लगाना है जब तक कि शेषफल जीरो ना हो जाए, ठीक है ना। चलिए चलिए दो दो एकम दो, अब दो पंच दस, पंद्रह दूनी तीस, और शेषफल कितना बचा, शेष शेषफल कितना बचा, जीरो बचा। शेषफल को आपको साइड में लिखना है, तो तब तक लगाना है जब तक कि भागफल एक ना हो जाए, ठीक है ना। या शुरू में हम गलती बोल दिए थे, ठीक है ना, तो ये आप उसके बाद लगाइए दो सते चौदह, दो सते चौदह, शेषफल कितना बचा एक, पंद्रह पुर गया। फिर बतलाइए दो तिया कितना हुआ छः, शेषफल कितना बचा एक, समझ गए। अब देखिए फिर दो एकम दो, शेषफल कितना बचा एक। अब देखिए भागफल भी एक बच गया। अब आपको इस नीचे से लिख देना है, ठीक है ना। देखिए एक है तो पहले एक लिखिए, उसके बाद फिर एक है तो एक लिखिए, उसके बाद फिर एक है तो एक लिखिए, उसके बाद फिर एक है तो एक लिखिए, उसके बाद जीरो है तो जीरो, और एना के घेर के और दो लगा देना। यही आपका दशमिक संख्या का द्विधारी पद्धति हो गया। देखिए चार को एक जीरो है, चार को एक जीरो, तो बिल्कुल सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, देखिए चार को एक जीरो है तो सही जवाब क्या हो जाएगा तीस नंबर। और आप सभी स्टूडेंट बीस का द्विधारी हमको ज्ञात करके बतलाइएगा। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बीस का आप द्विधारी निकालकर वीडियो के कमेंट कीजिएगा, ठीक है। देखते हैं कौन कौन सारे स्टूडेंट करते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इलेक्ट्रॉन पर आवेश क्या होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश क्या होता है, इस पर आवेश बतलाइए। एक दशमलव कितना होता है, माइनस एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस कूलम, बच्चा बच्चा को पता होगा, ठीक है ना। अब देखिए ई जीरो यानी एप्सिलॉन नोट के बराबर क्या होता है, एप्सिलॉन नोट के बराबर क्या होता है, आठ दशमलव आठ पाँच चार गुने दस की घात माइनस बारह, ये आपको याद रखना है। इसको पढ़ते हैं कूलम स्क्वायर बट्टा न्यूटन मीटर स्क्वायर, ठीक है ना। चलिए ऑप्शन नंबर क्या देगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला है द्विध्रुव आघूर्ण के लिए निम्नलिखित में से कौन सही दिया गया है। ये देखिए एक डिबाई जो बराबर होता है, एक डिबाई बराबर एक बट्टा तीन गुने दस की घात माइनस उनतीस सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए प्रश्न पूछा जा रहा है, चित्र ए और बी में ये चित्र दर्शाया गया है, समतुल्य धारिता इसमें से बतलाना है। इसमें समतुल्य धारिता हो जाएगा इसका सी बट्टा दो आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पूछा जाए, निम्नलिखित में कौन संबंध सही है, कौन संबंध सही है। देखिए एक एम्पियर बराबर होता है दस की घात तीन मीटर एम्पियर, यानी कि एक हजार, एक हजार, आ, मीटर एम्पियर होता है। जब इसको गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, एक हजार आ जाएगा, दस की घात तीन, मतलब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला है निम्नलिखित में कौन संबंध है जो कि सही है। देखिए धारा घनत्व बराबर क्या होता है, आपको बतलाए हुए है आई बट्टे ए होता है। क्या होता है, आई बट्टे ए होता है धारा घनत्व बराबर। पहले वीडियो भी हम बना चुके हैं इस पर, धारा घनत्व, ठीक है ना। अगला प्रतिरोध के लिए निम्नलिखित में से कौन संबंध सही है, कौन संबंध सही है। देखिए आर बराबर क्या होता है, रो, इसको पढ़ते हैं रो, एल बटा ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, चित्र में आई का मान क्या होगा? ये जो आ, आ, चित्र दिया गया फिगर, इसमें धारा यानी कि आई का मान क्या होगा बतलाइए, इसमें आई का मान क्या हो जाएगा? तो आई का मान इसमें आपको बतलाना है कितना हो जाएगा। आई का मान इसमें 40 एम्पियर हो जाएगा, इसमें धारा आई का मान कितना हो जाएगा, 40 एम्पियर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल आ, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, विभव मापी से निम्नलिखित में कौन माप, मापा जाता है? देखिए न्यूमेरिकल के लिए हम अलग से वीडियो लाएंगे, ठीक है ना, बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट भी कर रहे थे तो लाएंगे। तो बतलाइए विभव मापी, विभव मापी से निम्नलिखित में से कौन मापा जाता है? इसमें मापा जाता है सेल का ईएमएफ बल। ईएमएफ बल यानी कि जो विद्युत वाहक बल नहीं होता है वही मापा जाता है। आ, सेल का ईएमएफ बल यानी कि विद्युत वाहक बल मापा जाता है, ठीक है ना, विभव मापी से। अब देखिए एक के डब्ल्यू एच यानी कि किलो वाट घंटा ये किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है तीन दशमलव छः गुने दस की घात छः के बराबर होता है। तीन दशमलव छः गुने दस की घात छः जूल के बराबर होता है एक किलो वाट घंटा, ठीक है। अगला है एक टेस्ला, जो एक टेस्ला होता है ना, ये एक टेस्ला क्या होता है, एक टेस्ला बराबर क्या होता है बतलाइए सभी स्टूडेंट बतलाइए, एक टेस्ला बराबर क्या होता है? एक टेस्ला बराबर होता है एक वेबर, एक वेबर यानी W E B, W, W B, W B बट्टा मीटर स्क्वायर होता है। एक टेस्ला बराबर क्या होता है, एक वेबर बट्टे मीटर स्क्वायर। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है चुंबकीय फ्लक्स, इसको पढ़ते हैं फाई, ठीक है ना, चुंबकीय फ्लक्स होता है, चुंबकीय फ्लक्स होता है आपका फाई बराबर क्या होता है, बी सदिश इंटू इंटू यानी डॉट वाला इंटू, ठीक है, ए सदिश होता है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नम, ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है विद्युत चुंबकीय तरंग का वेग क्या होता है? इसका वेग क्या होता है? सी बराबर एक बट्टा root under mu naught epsilon naught होता है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है ना। फोटोन का ऊर्जा होता है, फोटोन का ऊर्जा क्या होता है, ई बराबर ई बराबर होता है एच बी, क्या होता है, एच बी होता है, ऑप्शन नंबर ई। इस सत्तर प्रश्न आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिए और कल के वीडियो में इस सत्तर प्रश्न का टेस्ट चलेगा, लाइव टेस्ट चलेगा, ठीक है ना। और देखिएगा सभी स्टूडेंट अपना अपना अब आज ही याद कर लीजिए सभी स्टूडेंट, और कल आपको लाइव में सत्तर में पैंसठ प्लस जरूर करना है, ठीक है ना। अब देखिए एक इलेक्ट्रॉन के इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर होता है एक दशमलव एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस जूल होता है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर कितना होता है, एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस जूल होता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सही है, बताइए। आप देखिए सात का द्विधारी निकालना है आपको, सात का अभी तुरंत सीखना है ना, दो से भाग लगा, लगाते चलना है, दो या छः शेषफल कितना बचा है एक, इधर लिखना है, दो एकम दो शेषफल बचा है एक। अब बतलाइए नीचे से लिख देना है एक एक एक, है ना, घेर के दो लगा देना है। बतलाइए कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखिए बिल्कुल ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है द्विधारी योग के लिए निम्नलिखित में से कौन सही हो जाएगा इनमें से, तो इसमें से देखिए आप इसमें से सही हो जाएगा, कहिएगा जीरो प्लस जीरो जोड़ेंगे तो जीरो ना होगा, ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। जब द्विधारी आप परिपथ वाला ये सीखिएगा ना धारा वाला, तो जीरो प्लस जीरो जो है तो इसका आंसर एक हो जाता है, ठीक है ना। चलिए अब देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल डी हो जाएगा, वन प्लस वन बराबर कहिएगा दो, नहीं एक होगा, यानी करंट जाएगा। जब आप पढ़ेंगे ना द्विधारी संख्या उसमें आपको ये बुझा जाएगा, अभी अभी बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं बुझाया होगा कैसे हो गया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बिल्कुल क्या हो जाएगा, डी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला देखिए, किसी ऊंचाई ट्रांसफार्मर में यदि प्राइमरी और सेकेंडरी कुंडली में क्रमशः एन वन, क्रमशः एन वन और एन टू, एन टू लपेटा है, एन टू लपेटा है, तो एन टू जो एन टू का मान होगा वह एन वन से बड़ा होगा, यानी एन टू ग्रेटर देन, यानी एन वन छोटा होगा और एन टू बड़ा होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हो जाएगा। इकसठ नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, हाइड्रोजन बंध क्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य भाग में पड़ती है? ये पड़ता है आपका बामर श्रेणी। कौन पड़ता है? बामर श्रेणी। अगला प्रश्न है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी एक मीटर है तो इसकी शक्ति क्या होगी? इसकी शक्ति होगी P बराबर एक डायोप्टर, एक डायोप्टर, डी मतलब डायोप्टर, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के लिए निम्नलिखित में से कौन सही होता है? देखिए F O, F O less than, less than F E, यानी जो एफ ई होगा ना वह एफ ओ से क्या होगा बड़ा, यानी एफ ओ छोटा होगा और एफ ई बड़ा होगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल बी हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, पतले प्रिज्म द्वारा न्यूनतम विचलन कोण क्या होता है? बतलाइए। पतले प्रिज्म द्वारा न्यूनतम विचलन कोण होता है म्यू माइनस ए का आ इंटू होता है ए, यानी ऑप्शन नंबर बिल्कुल हो जाएगा सी नंबर सही जवाब। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, प्रकाश के अपवर्तन में निम्नलिखित में से कौन भौतिक राशि नहीं बदलता है? इसकी आवृत्ति जो होता है फ्रीक्वेंसी, ये आपका नहीं बदलता है, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, यदि हवा में प्रकाश का वेग जो है ना वो भी है और पानी में प्रकाश का वेग वी डब्ल्यू है, तब क्या होता है? देखिए तब जो होगा ना ये वी ए का मान वी डब्ल्यू से बड़ा होगा, यानी वी ए बड़ा होगा और वी डब्ल्यू छोटा होगा। जेकरा इन्हें तीर रहेगा वो छोटा होगा, ठीक है ना, तीर जेकरा इन्हें रहेगा वो छोटा होगा। आप बताइए अगला प्रश्न, जल के लिए क्रांतिक कोण कितना होता है? जल के लिए क्रांतिक कोण का मान होता है कितना? अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री, अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री होता है, ठीक है। अगला देखिए, रचनात्मक व्यतिकरण के लिए कलांतर क्या होता है? इसके लिए कलांतर होता है यानी फाई, इसको पढ़ते हैं फाई बराबर टू एन पाई। रचनात्मक व्यतिकरण के लिए कलांतर होता है यानी फाई बराबर होता है टू एन पाई होता है। अगला प्रश्न है, प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता जिसे आई से सूचित किया गया है के लिए निम्नलिखित में से कौन सही है? इसमें से कौन सही हो जाएगा? तो सही जवाब हो जाएगा आपका आई, ये समानुपाती वन सॉरी लेमडा, इसको पढ़ते हैं लेमडा के पावर वन बट्टा फोर हो जाएगा। याद रखिएगा डियर, इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। अगला देखिए, अगला प्रश्न है आपका, कांच के समांतर सतह की पट्टी का फोकस दूरी कितना होता है? इसकी फोकस दूरी होता है डियर अनंत होता है। कितना होता है? अनंत होता है। आप प्रॉमिस कीजिए सत्तरों प्रश्न को अच्छे तरीके से आपको याद करना है और कल के लाइव क्लास में यही सत्तर प्रश्न का टेस्ट चलेगा। ये रिकॉर्डेड वीडियो है, आप जल्दी से देख लीजिए और सभी प्रश्न को याद कर लीजिए। और सभी स्टूडेंट टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है ना। टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है तो बतला देते हैं, वहां पर पीडीएफ दे देते हैं, N double K N double K official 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 three M, ये टेलीग्राम ग्रुप का नाम है। जाइए ज्वाइन हो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो उसका नंबर देते हैं double nine three nine seven three five four four two. Group में जो ना ज्वाइन होना चाहते हैं तो मैसेज कीजिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन कर देना, वहाँ पर ज्वाइन कर देंगे। वहाँ पर इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर क्विज चलता है, ठीक है ना। आ, इसका पीडीएफ भी डाल देंगे आपको टेलीग्राम पर, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और एक बार यहाँ वीडियो देख लीजिए। और कल मैं कल आप सभी का लाइव टेस्ट होगा यही सत्तर परसेंट का। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।